तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी यमी mutton curry, जिसके लिए मैंने कुकर में डाल दिया था सरसों का तेल, कुछ खड़े मसाले, सात से आठ कटे हुए प्याज। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। उसके बाद हम डाल लेंगे अदरक, लहसुन, टमाटर और लौंग इलायची का पेस्ट। दो से तीन लौंग इलायची आप डाल सकते हो इसमें। तो अब बारी है हमारे सूखे मसाले की, जिसमें हम डाल लेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर आधा चम्मच और एक चम्मच धनिया पाउडर। ऊपर से हम डाल लेंगे एवरेस्ट का मीट मसाला पूरा एक पैकेट। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे कम से कम दस मिनट के लिए कम आँच पे। और जब भुन जाए तो इसमें हम डाल लेंगे अपने सारे मटन को। इसे भी हम कम से कम पंद्रह मिनट तक कम आँच पे पका लेंगे। उसके बाद हमें डाल लेना है दो से तीन ग्लास पानी और हम लगा लेंगे कम से कम छः से आठ सीटी। तो बन के तैयार है हमारा टेस्टी यमी mutton curry, जैसा कि आप देख रहे हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलना।